नमस्कार, Bihar Pe Charcha abhishek tiwary जी के साथ। और अभिषेक जी, जबरदस्त हलचल है और सुनने में आ रहा है कि नीतीश कुमार को NDA में शामिल करने के लिए बड़ी जद्दोजहद चल रही है। जो वहां की लोकल लीडरशिप है वो मना कर रही है, केंद्रीय नेतृत्व कह रहा है कि साहब इन्हें ले लो किसी भी तरह से बेचारों की। इवन पशुपति पारस चाचा जी आपके चिराग पासवान के, उन्होंने भी कह दिया कि नीतीश जी का स्वागत है कैबिनेट में अगर आना चाहें तो। भाई क्या कहानी चल रही है जरा बताइए, बिहाइंड द सीन क्या चल रहा है?
बहुत बहुत प्रणाम, नमस्कार harsh ki baatlive के सभी दर्शकों को। आ, बड़ा कमाल का चल रहा है सर, ऐसा लग रहा है कि फिर तेरी कहानी याद आई फिल्म में देख रहा हूं। शरद यादव के पास केंद्रीय मंत्रिमंडल और केंद्रीय कमेटी का कारोबार था, तब नीतीश कुमार उनसे छीन करके स्वयं अपने आप में ले लेते हैं और कुछ महीनों में पलटी मार देते हैं।
हम्म।
अगली बार होता है जब आरसीपीसी के पास ये सारा कार्यभार था, रातों रात केंद्रीय कमेटी का सारा जिम्मा अपने हाथ में लेते हैं और कुछ ही दिनों बाद, लगभग दो महीने के बाद पलटी मार देते हैं। इस बार ललन सिंह के साथ होता है। दस दिन पहले ललन सिंह और अशोक चौधरी हैं, उनके बीच तीखी बहस हुई थी और जदयू में उसको लेकर के काफी कुट पट गया। चार दिन बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए नीतीश कुमार, तो अशोक चौधरी गुस्से की वजह से बहुत पीछे खड़े हुए थे, मतलब वो चार पांच रो में भी नहीं, बहुत पीछे खड़े हुए थे। नीतीश कुमार प्रेम से होता है ना, अधिकार पूर्वक उनका गला पकड़ के एकदम फ्रंट पे लेके आए, गले लगाया, मैसेज दिया, ललन सिंह आवाक। अगले दिन केंद्रीय कमेटी की पूरी टीम बदल जाती है और नीतीश कुमार अपने हाथ में ले लेते हैं। तो पैटर्न मैंने पहले समझा। अब ये क्यों हो रहा है, आपको याद होगा सर, जब हमने लास्ट किया था तो मैंने कहा था कि ये कमाल हुआ है कि वहां नीतीश कुमार पीएम से मिले, चार सौ करोड़ रुपए उनके दिल्ली में फ्लाइट पहुंचने से पहले मिल गए। तो ये सारी चीजें चल रही है। अब समस्या कहाँ है, क्या है? समस्या तीन गंभीर है। बिहार लीडरशिप, चिराग पासवान, बिहार की लीडरशिप और चिराग पासवान। इधर केंद्रीय में पशुपति पारसनाथ हो गए, Modi जी हो गए, Amit Shah जी जबकि हला हर बार आए हैं बिहार में, तो बिहार की चूंकि उनका स्टाइल है वो सुनते हैं लोगों को, उस हिसाब से बयान देते हैं, तो उन्होंने हर बार कहा कि नीतीश कुमार की एंट्री अब NDA में इम्पॉसिबल है। कल सुशील या कुमार मोदी और पशुपति पारसनाथ, ये दो लोगों के बयान दिलचस्प चल रहे हैं।
सुशील मोदी ने कहा कि अगर केंद्रीय कमेटी नीतीश कुमार को अपने पार्टी में ले आई, हमारे साथ ले आई, तो बिहार में बगावत हो जाए। अभी एक नया है, क्योंकि सुशील कुमार मोदी बहुत क्लोज अलाई माने जाते हैं नीतीश कुमार के। अब तक सम्राट चौधरी बोल रहे थे। इधर मैंने पहले ही बताया कि चिराग पासवान के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी जी को बहुत जबरदस्त अपार जन समर्थन मिल रहा है, उनकी जो यात्रा चल रही है बिहार फर्स्ट, बिहारी फर्स्ट को लेकर के।
हम्म।
और चिराग पासवान को जो ये सफलता मिली है, इसने सियासत को अलग ढंग से गरमाया है बिहार में, क्योंकि पहली बार जदयू को सेंस हो रहा है कि एक युवा ऐसे बढ़ रहा है और जहां जा रहा है बियॉन्ड द कास्ट लाइन उनसे लोग जुड़ रहे हैं। ये एक अलग डेवलपमेंट चल रहा है। इधर इसी वजह से शायद चचा जो है सोच रहे हैं कि चिराग का अगर प्रभाव रोकना है, अगर चिराग के इस प्रभाव को रोकना है जिस हिसाब से चिराग की पार्टी चलती है, तो नीतीश को इधर लाओगे तो शायद वो डाउन होगा, शायद उसका एग्रेशन कम होगा, आ, ये भी एक हो सकता है। किंतु कहा जाता है कि जब Amit Shah जी और सम्राट चौधरी हर तरफ से नीतीश कुमार हार गए थे तो वो मौके की तलाश में थे कि narendra modi से मिलकर के पिच किया जाए, और वो हरिवंश जी वाला चैनल तो ओपन था ही, वो उनको मौका मिला जी ट्वेंटी में, और वहीं से कहानी बदल रही है। इसी वजह से narendra modi जी ने इस बार भी जो परसों वाली रैली थी, सारे विपक्ष पे हमला किया, लेकिन नीतीश कुमार को छोड़ दिया। ये जो चीज हो रही है इसी वजह से सुशील मोदी का बयान है कि भाई नहीं लेना चाहिए। और व्यक्तिगत रूप से अगर एक बिहारी के दृष्टिकोण से आप मुझसे भी पूछेंगे तो मैं कहूंगा कि BJP NDA जो इस वक्त फॉर्म हो चुकी है बहुत अच्छे से काम कर रही है, लेकिन इसमें उपेंद्र कुशवाहा का बयान भी परसों वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि अगर नीतीश कुमार NDA में शामिल होते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, और मैं तो हमेशा से नीतीश कुमार का प्रबल छोटा भाई हूं, समर्थक हूं, इनफैक्ट कभी उनको जरूरत पड़ी कि ब्लड देना हो तो मैं सबसे पहले आकर के जाऊंगा। बस मेरी शर्त यही है कि राजद विरोधी राजनीति के खेमे में हम लोग हैं, राजद के साथ हमारा कोई संबंध नहीं हो सकता, राजद देश विरोधी है।
कहीं इसका मतलब ये तो नहीं है कि नीतीश कुमार ने सुशील मोदी से कहा हो भाई आप भी कुछ बात चलाओ, पशुपति पारस से भी कह दिया होगा यार आप चलाओ, और उधर जो है उपेंद्र कुशवाहा से कहा हो कि भाई हमारी भी भलाई है तुम भी चलाओ बात। अगर दो तीन चैनल से बात आती है तो फिर केंद्रीय नेतृत्व को मजबूरी हो जाती है इनसे हो जाना।
हम्म।
और सुशील मोदी तो, सुशील मोदी की तो पहचान ही यही है कि वो जीवन भर जो है असिस्टेंट ही रहे हैं उनके, नीतीश कुमार के।
यही, यही वो प्रॉब्लम है। देखिए क्या है कि रिवोल्ट का मतलब यह है कि सम्राट चौधरी सिर्फ नहीं होंगे सर, इसमें लंबी लिस्ट है। और अब तो चिराग पासवान ने NDA के लिए 40 सीटों पे प्रा-, आ, आ, जो है प्रचार प्रसार शुरू कर दिया है कहने पे केंद्रीय नेतृत्व के। उसमें जो बेस लाइन है वो तो एंटी इनकम्बेंसी जनरेट कर रही है अगेंस्ट नीतीश कुमार। तो मुझे ये लग रहा है कि जो 28-30 मिल रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि नीतीश कुमार को आप 10 दे और एंगर नीतीश कुमार के अगेंस्ट है, तो पता चला कि जो पीके ने भविष्यवाणी की है कि 4 से अधिक उनके सिंबल पे नहीं जीते। ये एक बहुत बड़ा कारण है कि शिफ्ट हो रहे हैं। वो बार बार नीतीश कुमार महागठबंधन से कह रहे थे सीट शेयरिंग हो जाए, सीट शेयरिंग हो
और चिराग पासवान तो इसी मुद्दे पर अलग हुए थे, वो फिर फिर चिराग पासवान से भी बात बिगड़ेगी।
एग्जैक्टली, मैं वही कह रहा हूँ, ये मुझे समझ में नहीं आता बिहार को लेकर के केंद्रीय नेतृत्व इतना कश्मकश में क्यों हो जाता है हर सर। आपने तमिलनाडु में फाइनली वो बोल्ड डिसीजन लिया जिसको लेकर के हम सब उत्साहित हैं, कहा कि चलो फाइनली आप अपने पैरों पे खड़े होने का प्रयास कर रहे हैं। वो आपने पंजाब में किया, लेकिन वो आप बिहार में करने से पता नहीं क्यों बार बार डर जाते हैं। मुझे लगता है कि एक अनोखा जो होता है ना, एक गर्लफ्रेंड होती है एक खास प्रकार की, जो कभी एक्स को अपना प्रेजेंट बना लेती है, प्रेजेंट को अपना एक्स बना लेती है, वो गुण नीतीश कुमार में पूरी तरह से भरा हुआ है। वो जिससे जब मिलते हैं उनको अपना बना लेते हैं। लालू यादव से मिलेंगे तो अपना बना लेंगे, मोदी जी से मिलेंगे तो अपना बना लेंगे। वो एक गुण है, पता नहीं है कौन सा गुण है, या ये कहते होंगे कि मैं अब सबके राज जानता हूं, मैं उस लाइन पे नहीं जा रहा हूं। तो ये सारी चीजें हैं जिसको लेकर के कंफ्यूजन का एक पूरा एटमॉस्फेयर। लेकिन उससे बड़ा एक यहाँ के बिहार के बहुत नामी पत्रकार हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, उन्होंने कुछ दिन पहले कह दिया कि डील हो गई है, और डील का मतलब यह है कि नीतीश कुमार विधानमंडल से देंगे इस्तीफा, जदयू का होगा उप मुख्यमंत्री, BJP का होगा मुख्यमंत्री, एक रामविलास पासवान लोजपा का शायद कोई बड़ा मंत्री बिहार में ही मिले, बड़ा मंत्रिमंडल उनको, और नीतीश कुमार भविष्य में एक अच्छी रिटायरमेंट के तलाश में है। अच्छी रिटायरमेंट मतलब राज्यपाल वगैरह बना दो, रिटायरमेंट एक अच्छा पॉलिटिकल रिटायरमेंट वो चाहते हैं। अब इसी से ये सारा चीज शुरू हुआ है इकोसिस्टम में, ये सारी बातें। लेकिन बातें यूं ही नहीं है, उस ट्वीट के मात्र 24 घंटे के अंदर पूरा मंत्रिमंडल अपने हाथ में ले ले रहा। ललन सिंह से बढ़ती हुई दूरियां, अशोक चौधरी से बढ़ती हुई नजदीकियां, जो कहानी मैं बता रहा हूं वो कुछ वही फिर तेरी कहानी याद आई कि पुनरावृत्ति है सर।
नहीं तो वो वरिष्ठ पत्रकार जो है उन्होंने ट्वीट किया या इसमें कोई कहीं अखबार में भी कुछ छपा है इस तरह का?
जी नहीं, अखबार अखबार तो सोर्स के बेस पे देता है, अखबार ऐसे ये बात नहीं कर सकता, लेकिन क्या है कि वो बड़े जाने माने माने जाते हैं।
हम्म। अशोक चौधरी वाला क्या एंगल है?
अब देखिए, अशोक चौधरी को रिसेंटली पिछले तीन सालों से नीतीश कुमार एक अलग ढंग से तैयार कर रहे हैं, जदयू की अलग जिम्मेदारियां देने को लेकर के, और उन्होंने जमुई में स्पेशली फील्डिंग की है चिराग पासवान के अगेंस्ट में। अशोक चौधरी ने बहुत दिनों से मेहनत कर रहे थे।
हम्म।
जब हिंदुत्व विरोधी बयान आने लगे इंडिया अलायंस के तरफ से, तो अशोक चौधरी ने कहा कि ये जदयू की पॉलिटिक्स का स्टाइल नहीं है।
हम्म।
जदयू में पे अपीजमेंट के इल्जाम BJP लगा सकती है या कोई और लगा सकता है, लेकिन हिंदुत्व विरोधी तो हमारा है ही नहीं। हमारा मुख्य वोटर है लौकुश समीकरण और प्रचंड हिंदुवादी होते हैं। ऐसे में अगर हम इस पे जा रहे हैं और उदयनिधि स्टालिन या प्रियंक खड़गे इन लोगों के साथ खड़े हो जाएंगे, या फिर राजद के जगदानंद सिंह और चंद्रशेखर के बयानों की हम निंदा नहीं करेंगे, तो हमारा इमेज कमजोर पड़ता जाएगा। ललन सिंह इसके अगेंस्ट में थे। ललन सिंह का मानना है कि इस वक्त अलायंस इंपॉर्टेंट है, और वो पहले से भी राजद में रहे तो राजद के विचारधारा के प्रति वो टिल्ट रहे हैं। जब ये पूरी लड़ाई बढ़ गई बहुत ज्यादा, इनफैक्ट गुस्से में अशोक चौधरी बाहर निकल गए हैं कमरे से, दरवाजा फटाक से जिसको कहते हैं बंद करते हुए, जिस प्रकार से आपने वो कैनेडियाई उच्च आयोग वाले सीन में देखा होगा, कुछ वैसा सीन उत्पन्न हुआ। नीतीश कुमार को अगले दिन पता चला, नीतीश कुमार ने पैचअप कराया, लेकिन ये पैचअप हुआ नहीं, क्योंकि अशोक चौधरी खुद भी मानते हैं कि ये सारे बयान जो है वो गलत है और चंद्रशेखर पे तो अब तक कार्रवाई हो जानी चाहिए थी। और राजद का प्रदेश अध्यक्ष अगर कह रहा है कि तिलकधारियों ने इस देश को बर्बाद किया तो ये जदयू की राजनीति के लिए ठीक नहीं है। नीतीश कुमार को ये लगने लगा कि ये बात ठीक है कि उनकी पार्टी का इमेज लगातार गिर रहा है और पीके की बातों को भी सीरियसली लेना चाहिए और अशोक चौधरी की बातों को भी सीरियसली लेना चाहिए। और ललन सिंह पे अलग-अलग प्रकार के जो छोटे मोटे नेता हैं वो ये मानने लगे हैं कि वो करप्शन में थोड़ा सा अलग ढंग से हैं इन्वॉल्व। तो ये सारी चीजें चल रही हैं। नीतीश कुमार को ललन सिंह से अब डिस्टेंस बढ़ाते हुए देखा जा सकता है, ये आम बड़े-बड़े पत्रकार जो है बिहार के बता रहे हैं।
लेकिन सम्राट चौधरी जो है, आपकी बात से अगर मैं एक मानूं कि सम्राट चौधरी वगैरह जो लोकल लीडरशिप है बिहार की, वो इसके खिलाफ है कि नीतीश के साथ जाया जाए, लेकिन दूसरी तरफ जो सम्राट चौधरी है उनके बयान मैंने पढ़े हैं, वो कहते हैं कि साहब अब हम जो है किसी को कंधे पर नहीं बैठाएंगे, हम तो अपना सीएम बनाएंगे। तो इस फार्मूले में तो सीएम BJP का बन जा रहा है, फिर सम्राट चौधरी को दिक्कत क्या है इसमें?
हाँ, यही, यही, यही बात है ना कि इस फॉर्मूले में वो जो फॉर्मूला उस पत्रकार ने जो ट्वीट किया कि हम नया जो डेवलपमेंट देख रहे हैं, अब नीतीश कुमार क्या इस स्तर पे जाके कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं और वो ये चाहते हैं कि कम से कम अगर आरजेडी के साथ मेरा कोई चार या तीन सांसद जीतेगा, अगर हम NDA के साथ रहते हैं तो हो सकता है मेरा आठ दस सांसद जीत जाए, क्योंकि वो 2024 में वोटिंग तो फाइनली नाराजगी हो भी जाए तो पीएम के नाम पे पड़नी है। तो ऐसे में क्या वो उस तरफ से देख रहे हैं या पार्टी बचाने को लेकर के देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं एग्जैक्टली ये तो शीर्ष नेतृत्व ही बता पाएगा। लेकिन जो इस वक्त कंफ्यूजन है बिहार में, ये बड़ी विडंबना है सर बिहार की। बिहार में पटना में सर दो दिन पहले एक दलित युवती के साथ बहुत बुरा हुआ सर, राजधानी में सर। लोग मणिपुर की बात करते वहां इतना दूर है, लेकिन बिहार तो सर दिल्ली से बारह घंटे की नजदीक है। ना स्वाति मालीवाल जिसको आप कहते हैं तू झूठी मैं मक्कार, जिसपे आपने प्रॉपर शो किया था, ना वो यहाँ पे नजर आ रही हैं, ना कांग्रेस की तो सरकार है, ना लेफ्ट का हंगामा नजर आ रहा है। और उससे कहीं ज्यादा खतरनाक वारदात हुआ सर, यहां तक कि इसमें दलित महिला को मूत्र भी पिलाया गया।
अब आप समझिए कि ये सब बातों ये सब बातें और बिहार में हो रहे अपराध और बिहार जिस जंगल राज की तरफ जा रहा है वो हमारे केंद्र बिंदु में नहीं होकर के केंद्र बिंदु में क्या है, नीतीश कुमार सस्टेनेबल हैं, पलटेंगे या नहीं पलटेंगे, तो नीतीश कुमार की क्रेडिबिलिटी क्या रहेगी सर? आज देखिए बिहार का हर एक पत्रकार ये जानना चाहता है कि क्या जदयू का स्टैंड है, क्या जदयू पलटने वाला है, क्या बिखराव होने वाला है। सो बिहार की राजनीति बिल्कुल अलग ही डायरेक्शन में जा चुकी है, जहां पे मुद्दों से अतिरिक्त यहाँ पे लोगों के इंटरेस्ट ये है कि नीतीश कुमार की विश्वसनीयता कितनी है, मतलब आप ये समझिए।
मैं तो मैं तो हमेशा आपसे बात करते यही कहता हूँ कि मुझे तो बिहार की जनता पे जो बड़ा तरस भी आता है, कई बार अफसोस भी होता है कि जिस तरह से नेता उन्हें चाहते हैं टहला लेते हैं। नीतीश कुमार इधर चले गए तो बेचारों ने उधर वोट दे दिया, वो या लालू की तरफ चले गए तो उधर वोट दे दिया। मतलब मैं सर सही मायनों में मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि वोटर वहां का मूर्ख बन रहा है या बहुत भोला है, ये समझ से बाहर है मेरी।
अब सर भोला क्या कहा जाए, टेक्निकली मोदी जी के नाम पे उनचालीस लोकसभा सीटें दे देना, और आप, आप देखिए कि दूसरी रैली जब हाजीपुर के बाद दरभंगा में उन्होंने खुल के कही कि अलायंस को ही देना है, तो लोजपा को फिर कम वोटें भी दी गई BJP की तरफ से और BJP का कोर वोटर, और वापस NDA की तरफ मुड़ता है और फाइनली किसी तरह गिरते पड़ते आप सरकार बचा लेते हैं। जदयू का परफॉर्मेंस बहुत ही बुरा होता है, किंतु मूल में अगर हम जाएं तो यहाँ का एक लार्ज चंक पैंतीस छत्तीस परसेंट हमेशा से BJP को वोट करता है। अब उसमें क्या होता है ना, और यही राजद के साथ है, सुनिए अब इसमें कहानी क्या है, ये जैसे ही पांच से आठ परसेंट के वोट शेयर के जो मालिक हैं नीतीश कुमार किसी के साथ जुड़ते हैं तो उसकी सरकार बनती है। अब थ्री कॉर्नर तो फाइट है नहीं जहां पे ये हो, ऐसे में ये जो एज है नीतीश कुमार के पास शुरू से रहा है, लेकिन अब पिछले छह महीने से देखें तो लौकुश समीकरण टूटा है। उसका कारण सम्राट चौधरी, उपेंद्र कुशवाहा जैसे नेता हैं, वो इधर आ गए हैं, तो नीतीश कुमार का कोर टूट रहा है। ऐसे में मोदी सरकार को ये चाहिए था कि वो देखे, लेकिन पता नहीं क्यों शायद लोकसभा को लेकर के भ्रमित हैं, क्या स्थिति बन रही है उनको पता नहीं।
मुझे लगता है कि इसमें नीतीश कुमार एक अपनी जो पॉलिटिकल उनकी लीगेसी है, जिससे वो क्या कहते हैं कि एक ऑनर्ड, एक सुरक्षित एग्जिट चाहते हैं, जैसे कि अशोक गहलोत चाहते हैं कि भाई मैं अब बस जाऊं लेकिन ठीक ठाक परिस्थिति में जाऊं।
हाँ।
और इस परिस्थिति में नीतीश जिस परिस्थिति में फंसे हुए हैं उस परिस्थिति में उनकी सेफ एग्जिट है नहीं। उन्हें पता है कि लोकसभा में भी दुर्गति होनी है और अगर लालू के साथ मिलकर लड़े तो आगे जो है विधानसभा में भी इसके बाद साल भर बाद दुर्गति होनी है।
हाँ।
तो मुझे लगता है कि नीतीश कुमार ये चाहते हैं कि केंद्रीय नेतृत्व को, BJP को ये समझाना चाहते हैं कि भाई ठीक है, मेरा बहुत हो गया, अब आप, मैं चाहता हूं कि आराम से अपना रिटायरमेंट प्लान ले लूं और ससम्मान अपना यहाँ से मेरी किसी तरह से राजनीति से एग्जिट हो जाए।
एक
मुझे तो यही लग नजर आ रहा है फिलहाल।
नहीं नहीं, मुझे भी ये, अगर आप किसी भी बिहार के इस वक्त विश्लेषक से पूछे या फिर उनको सुने तो वो यही बात कह रहे हैं कि सेफ एग्जिट चाहते हैं।
हम्म।
लेकिन जब आप, जब आप सेफ एग्जिट चाहते तो, तो बार बार ये भ्रम में पड़ करके बिहार के लोगों की जो दुर्गति की है ये तो ठीक नहीं है ना। फिर आप, आपको कैसे लगा था कि आप पीएम बन जाएंगे?
हाँ, सही बात।
आपको आपके उसके पीछे क्या बेस था? अब आपको जब एहसास हो गया है कि हमारे चार से अधिक सांसद भी नहीं जीतेंगे, लोकसभा में अकेले मोदी जी की सरकार बन जाएगी, विधानसभा में भी हमारी दुर्गति होनी है, क्योंकि वो दिख रहा है। वो राजू तिवारी जब कहीं भी गए, अभी रिसेंटली उनका दरभंगा, मुजफ्फरपुर वगैरह देखा गया, अभूतपूर्व भीड़ है। अच्छा, कमाल की बात है कि रामविलास पासवान के सुपुत्र चिराग पासवान जी का जो कास्ट सिस्टम है, उन्होंने एक ब्राह्मण को ऐसे प्रदेश अध्यक्ष बनाया है। और बिहारियों को देखिए, वो पूरा बियॉन्ड जाति लाइन, वो कास्ट लाइन एकदम काट करके उनसे मिल रहे हैं। यानी आपने जो नफरत की भावना इतने चालीस सालों से बोई है उसको तोड़ रहे हैं चिराग पासवान। ये डेवलपमेंट है और उस डेवलपमेंट को वापस रिवर्स करने का कोई लॉजिक नहीं बनता है, मुझे लगता है।
हम्म। लेकिन अभी जो दो तीन चीजें मैं अभी हाल ही के Latest डेवलपमेंट देख रहा हूं मैं बिहार के, तो उसमें यह भी स्पष्ट हो जा रहा है कि जो सरकार है कायदे से वो तो आरजेडी चला रही है। जो अभी एक कैबिनेट का फैसला हुआ, बिल्कुल अभी जो मैं अभी मैंने एक कैबिनेट का फैसला देखा कि उसमें अल्पसंख्यक उद्यमी योजना लाए हैं ये, जिसमें दस लाख रुपए का लोन मिलेगा अल्पसंख्यक युवाओं को, और केवल पांच लाख ही रिटर्न करना है, पांच लाख का अनुदान उसमें गवर्नमेंट दे देगी अपनी तरफ से, यानी कि आधा ही वापस करना है, आधे को आप खा जाओ।
नहीं चला रही है, यही तो दिक्कत है। हम्म।
ये तो बहुत, ये तो एकदम तुष्टिकरण वाला मामला है।
नहीं, तुष्टिकरण वाला मामला नहीं, इसको तुष्टिकरण की पराकाष्ठा बोलते हैं, एक्सट्रीमिज्म बोलते हैं।
हाँ। हाँ।
देखिए हर सर क्या चल रहा है बिहार में, आरजेडी अपने हिस्से की चीजें आराम से कर रही है, लेकिन वो फंसी क्यों है? आरजेडी इस वजह से फंसी है क्योंकि वो इस वक्त सत्ता जाते हुए नहीं। उस पत्रकार ने आखिरी लाइन में यह भी लिखा था कि अगर नीतीश कुमार इस आ, के साथ ये हो जाता है तो हम दो महीने के अंदर लालू के पूरे कुनबे को जेल में देखेंगे, लैंड फॉर जॉब।
भाई वो, वो पत्रकार का नाम बताओ ना, आपको दिक्कत क्या है जब ट्वीट कर ही दिया है उन्होंने? abhishek tiwary है या कोई और है वो पत्रकार? <laughs>
नहीं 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 सर, वो मेरे टाइमलाइन पे पड़ा हुआ है, वो ट्वीट मैंने रीट्वीट किया है।
हम्म।
आपके दर्शक को चाहिए कि कम से कम abhishek tiwary के ट्विटर अकाउंट इसी बहाने फॉलो करें।
हम्म।
तो मैं बत, आ, मैं ये कह रहा था कि इस पूरे मामले को अगर आप देखेंगे, तो राजद ये किसी भी कीमत पे नहीं चाहती कि नीतीश कुमार इस वक्त उनसे अलग हो, सत्ता नहीं जानी चाहिए। इसी वजह से देखिए, ऐसा नहीं है 2015 में भी सरकार बनी थी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती तब भी 16 में भी आई थी, 17 में भी आई थी और पिछले साल भी आई थी, ऐसा नहीं है। इस बार तेजस्वी यादव वहां पे गए क्योंकि नीतीश कुमार की जीत थी।
हम्म।
और नीतीश कुमार कैसे करीब आना शुरू किए, एकदम से चले गए अटल बिहारी वाजपेयी के समाधि स्थल पे, वहां बताया कि ठीक है राज BJP बदल गई लेकिन हम अभी भी पुराने भाजपाई हैं जो अटल बिहारी वाजपेयी की आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं। सो ऐसे ये सिस्टमेटिक ढंग से करीब आते हैं और सिस्टमेटिक ढंग से जो है साइन देते हैं। और मुंह से जब भी आप उनसे पूछेंगे, बोल नहीं कहां बदलने की तो कोई बात ही नहीं है, हम तो खाली लालू जी का हाल समाचार लेने गए थे।
हम्म।
उस समय भी आप देखिए तो लालू जी की तबीयत खराब है, पहुंच गए दिल्ली, लेकिन दिल्ली वो उस वजह से नहीं पहुंचे थे।
हम्म।
बिहार में लैंड किए तो लोगों ने पूछा, पत्रकारों ने पूछा कि आप बदल रहे हैं? नहीं नहीं, ऐसी तो कोई बात ही नहीं, मेरी और मोदी जी की जोड़ी अच्छी चल रही है, बिहार में अच्छा काम हो रहा है। लेकिन वो बोला कुछ और जाता है।
ये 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 ट्वीट है, ये दिखाई नहीं दे रहा, पवन त्यागी हैं ये।
जी जी।
मैंने ढूंढ लिया आपका ट्वीट। <laughs> इनका कहना है पवन त्यागी जी का, बिहार में फिर एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है। इस बार BJP का सीएम, जेडीयू का डिप्टी सीएम, नीतीश कुमार का विधानसभा से इस्तीफा हो सकता है। साथ ही तेजस्वी, लालू जी एंड फैमिली को जेल जाना पड़ सकता है। अंतिम जो पंक्ति है ये तो पक्की है, बाकी का तो मुझे पता नहीं है क्योंकि समन ने फिर आ गया है।
नहीं नहीं सर, अगर मैं मैंने बताया कि मेरे मेरे अभी भी जदयू में बहुत अच्छे अच्छे मित्र हैं, कुछ तो राजद में भी, हालांकि राजद अब अंदर जो है वो ये नहीं उतनी अच्छी मित्रता रहेगी। कुछ लोगों को लगता है मैं एंटी राजद एक खास विचारधारा से प्रेरित होकर के हूँ, ये बात सही है, मैं राजद की विचारधारा से बिल्कुल इत्तेफाक नहीं रहता, इसीलिए मैं एंटी राजद हूँ।
हम्म।
लेकिन जो जदयू के मित्र हैं उनमें अगर आप जितने लोअर लेवल के कार्यकर्ता से पूछेंगे उनकी एक कंप्लेन है सर।
आप ही अकेले नहीं हो, आरजेडी की विचारधारा से आरजेडी के ही नेता एग्री नहीं करते। अब देखिए जो महिला बिल वाला था मामला, उसमें राज्यसभा में मनोज झा बोल रहे थे।
हम्म।
राज्यसभा में मनोज झा ने जो ये क्या नाम है उनका, एक कवि का नाम है, मैंने नोट भी किया था, ओम प्रकाश वाल्मीकि।
ठाकुर, हाँ ठाकुर की जमीन,
ओम प्रकाश वाल्मीकि एक कवि थे, तो उस उनकी कविता को कोट किया था कि भैया अंदर के ठाकुर को मारो अपने, मतलब जिसे ठाकुर से मतलब था उनको कि अंदर का जो अहंकार है आपका, जो एक महिलाओं के प्रति सोच है, उसको मारो।
हाँ। ठाकुर ठाकुर की जमीन, हाँ।
अब इस बात पे जो है मैंने पढ़ा कि वो चेतन आनंद नाराज हो गए, इनके जो आनंद मोहन के बेटे हैं, उन्होंने कहा है मनोज झा हम हम ये कर देंगे वो कर देंगे, उन्हें बोलने की तमीज नहीं है, अपने शब्द वापस लो, माफी मांगो। फेसबुक पे लंबी चौड़ी पोस्ट लिखी है चेतन।
लंबी चौड़ी पोस्ट है, अभी मैं उस पर आ, आप, आपने वो प्रश्न नहीं किया वरना मैं बताता हूँ, उसका भी एक अलग ही कहानी चल रहा है। इस चक्कर में चेतन आनंद और पूरी आनंद मोहन फैमिली एक बार फिर से राजद पे हमलावर है।
हाँ।
तो छुड़ाया भी और सर मुड़ाते हुए ओले भी पड़ रहे हैं। अब ये गारंटी नहीं है कि आनंद मोहन फ़िलहाल आरजेडी से चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, ये भी संभावनाएँ बदल सकती हैं भविष्य में। तो स्थितियाँ जो है बिहार में बड़ी विचित्र चल रही है। तो खैर मैं उस पर नहीं आता।
हम्म।
तो जदयू के कैडर का जो है, लोअर लेवल के कैडर का एक कंप्लेन है कि देखिए BJP के साथ जब हमारा अलायंस होता है तो भाई भाई वाला रिलेशन है, हम उनके कार्यालय में जाते हैं, वो हमारे कार्यालय में जाते हैं, लेकिन जो रिस्पॉन्स मिलता है वो ऐसा नहीं मिलता कि ये जदयू का नेता, उन्हें वो उस तरह से ट्रीट करते हैं ये BJP का नेता है या हम भी उनके साथ। लेकिन राजद के साथ जो हमारा अलायंस है ये ऊपर ऊपर तो सबको अच्छा लगता है, लेकिन नीचे हमें वो सम्मान नहीं मिलता। अब ये एक समय के बाद ये शिकायत मुख्यमंत्री तक स्टेप बाय स्टेप तो पहुँच ही जाती है ना कि ये तो भेदभाव है। मैंने उसका कारण क्या है सर? उसका कारण एग्जैक्टली आपको पता है, जो समाजवादी पार्टी और बसपा का अलायंस था कि टॉप लीडरशिप मिल गई, नीचे का कैडर मिल ही नहीं सकता क्योंकि वो विपरीत धारा है।
हम्म। हम्म।
अब विपरीत धारा का जब भी गठबंधन होगा तो यही फ्लिप फ्लिप फ्लॉप वाली स्थितियाँ पैदा होगी, उत्पन्न होगी, जिसपे आज फिर से बिहार खड़ा है। और मुझ जैसा बिहारी एक बार फिर से आसमान की तरफ़ देखते हुए कह रहा है, भोलेनाथ बिहार का कल्याण कब करेंगे?
हम्म। <laughs> अच्छा, मैं मैं कुछ और खबरें बिहार की जब चेक कर रहा था, उसमें ट्रांसफर पोस्टिंग तो पूरी चल रही है, कमाई का काम का चल रहा है पूरा। ये आरसीपी सिंह के दामाद भी आईएएस है वहां पे,
हाँ हाँ हाँ
बताते हैं उनका भी तबादला वबादला किया गया है इसमें मामले में।
सर, देखिए जब उन जब उन जब उनकी बिटिया आईपीएस है तो ये तो ऑब्वियस सी बात है, तो लोगों को समझना ही चाहिए था कि पूरी फैमिली कितनी क्वालिफाइड है।
Latest लिस्ट आई है।
ऐसा कहा जा रहा है कि एक बार फिर से
आरसीपी सिंह के बेटे वो बिहार कैडर में है, मतलब बिहार में है आईपीएस। अच्छा
हाँ, तो एक बार फिर से ये भी चर्चा है कि आरसीपी सिंह की ससम्मान जदयू में, हालाँकि वो BJP ज्वाइन कर चुके हैं, आरसीपी सिंह की ससम्मान जदयू में वापसी होने जा रही है, मतभेद भुलाए जाएँगे, बहुत सारी बातें हैं जो बहुत सारा जो आपने
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। जैसे कुछ लोगों का ये भी कहना है कि आरसीपी सिंह का जो चैनल है वो भी केंद्र के और नीतीश के बीच में बहुत महत्वपूर्ण है। बताते हैं कि उनकी दोनों जगह ट्यूनिंग चलती रहती है, बातचीत चलती रहती है।
बिल्कुल बिल, बिल्कुल बिल्कुल वो वो ओपन हो, देखिए दोनों चैनल ओपन थे, उधर से राज्यसभा वाले हरिवंश जी का और ये वाला चैनल, इसी चैनल नीतीश कुमार की स्पेशलिटी है सर।
हम्म।
ललन सिंह जदयू में थे ही इसलिए कि वो राजद वाला चैनल हमेशा ओपन रहे।
हम्म हम्म।
और अभी आप देखिए कि यहाँ पे, लेकिन इस बार कुछ विचित्र हो रहा है कि ललन सिंह पे आ, बहुत ज्यादा वो नीतीश कुमार जो है अलग, ललन सिंह से ही अलग जा रहे हैं, तो वो राजद का चैनल बंद होने की तरफ वो दिख रहा है भविष्य में।
हम्म।
लेकिन राजद खुद नहीं बंद होने दे रही है। बार बार तेजस्वी यादव इनफैक्ट रोज ही एक बार नीतीश कुमार जी से प्रणाम पाती, चचा ठीक ठाक है कि नहीं, स्वास्थ्य ठीक ठाक है कि नहीं, वो सब चल रहा है। सो, क्योंकि लालू प्रसाद
असल में नीतीश के अंदर मुझे एक सबसे मेन जो चीज हमेशा से नजर आती है, सुरक्षा की भावना बहुत है। वो चाहते हैं कि मैं मुख्यमंत्री भी रहूं और जेडीयू का अध्यक्ष भी रहूं। वो वो मजबूरी में दूसरे को अध्यक्ष बनाते हैं किसी को, वरना वो चाहते नहीं कि किसी को बना, वो दोनों कमान अपने हाथ में ही चाहते हैं।
अब असुरक्षा की भावना तो एकदम जग जाहिर है, क्योंकि ये नहीं होता तो एक सेफ एग्जिट वाली जो बात कर रहे हैं, ये मुझे लग रहा था कि उनका अंतिम पलटना होना चाहिए।
हम्म,
वो इसलिए अंतिम पलटना होना चाहिए सर, क्योंकि अब वो लड़ ले BJP के अगेंस्ट 2024 का लोकसभा चुनाव लड़के देख ले, उससे उनको पता चल जाएगा कि अब उनकी लालटेन में भी, जो उनका राजद से उन्होंने उधार लिया हुआ लालटेन, उस लालटेन में भी कितना तेल बचा हुआ है, जलेगा या नहीं जलेगा वो भी देख।
हम्म। इसमें BJP मुझे लगता है कि एक तरह से ये भी सोच सकती है, BJP के मन में ये भी बात भी आ सकती है कि पहले लोकसभा चुनाव में अजमा लिया जाए इन्हें, इनमें कितना दम है, अगर कुछ अपने दम पे करके आए तो इन्हें बाद में भी मिलाया जा सकता है विधानसभा चुनाव से पहले भी।
सीमांचल,
एक साल का डिफरेंस तो लगभग रह गया, कुछ महीने का तो।
अच्छा, तो अगर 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 ये स्थिति लोकसभा तक ही आजमाएगी और एक साल तक जाएगी, तब नीतीश कुमार के की जरूरत क्या रह जाएगी? नीतीश कुमार अनसेफ रहेंगे ना, नीतीश कुमार ज्यादा देर तक स्वयं को अनसेफ होते हुए नहीं देखना चाहते
नहीं, नीतीश कुमार के वजूद को शायद पार्टी BJP आंकना चाहती हो कि देख लें अब इनका क्या बचा है। मैं क्या कह रहा हूं कि ऐसा भी तो थॉट्स हो सकते हैं कि ऐसा भी विचार किया जाए कि विधानसभा, जैसे सम्राट चौधरी और पार्टी वहां विरोध कर रही है, तो उनसे कहा जाए भाई विधानसभा में नहीं करेंगे अभी लोकसभा, अभी मेन टारगेट BJP का दरअसल क्या है, अभी जितनी भी चीजें चल रही हैं लोकसभा जीतना है किसी भी तरह।
लोकसभा।
अभी मध्य प्रदेश में टिकटों का ऐलान हुआ है, कई केंद्रीय मंत्रियों को उतार दिया मैदान में, तो उसे लोग इस तरह से सोच रहे हैं कि वहां BJP वीक है और इस वजह से उतारा।
नहीं नहीं,
लेकिन BJP ये भी देखना चाहती है कि वो जो सांसद हैं वो विधायक का चुनाव भी जीत सकते हैं कि नहीं, वरना पता लगा पश्चिम बंगाल में बाबुल सुप्रियो अपना चुनाव हार गया था। ये भी तो स्थिति हुई थी, तपन दास गुप्ता को राज्यसभा से भेजा गया था, वो चुनाव हार गए अपना, तो उन्होंने कहा कि इन्हें भी आजमाया जाए।
अब तो स्थिति मध्य प्रदेश की ये कही जा रही है कि गुजरात टू हम्म हम्म हम्म
और अगर ये जीत जाते हैं तो BJP के सामने ऑप्शन ये हो जाता है कि वो कुछ सीएम फेस भी उसके पास ऑप्शंस अवेलेबल होंगे, नरेंद्र सिंह तोमर, पटेल, इन सब के रूप में।
हाँ।
और दूसरा, जो सीटें खाली होंगी लोकसभा की, उन सीटों को भरने के लिए अब उपचुनाव कराने की तो अब आवश्यकता रही नहीं है, क्योंकि छह महीने का कम का समय रह गया तो लोकसभा पे उपचुनाव नहीं होना है अब किसी का भी।
हाँ। हम्म। हम्म
तो वहां पे फिर नए ब्यूरोक्रेट्स, टेक्नोक्रेट्स जिन्हें Modi लाना चाहते हैं कि नए चेहरों को आगे बढ़ाया जाए। तो फिलहाल टारगेट कुछ चीजें जो है वो लोकसभा चुनाव के मद्देनजर भी होती है।
नहीं, लोकसभा के मद्देनजर तो मैंने कहा कि फिर वो बिहार बिल्कुल जैसे यूपी ने रिपीट कर रहा है वो फिर बिहार रिपीट करेगा, क्योंकि फिर क्या होता है ना कि आप जोड़ते हैं ऐसे पैंतीस परसेंट नीतीश कुमार के प्रति एंटी इनकम्बेंसी है, लेकिन वो मान लीजिए एंटी इनकम्बेंसी उनका वोट BJP की तरफ शिफ्ट हुआ, लेकिन अब वो उनके साथ अलायंस में आते हैं तो उनका जो अपना वोट शेयर है जो लेकिन एंटी इनकम्बेंसी वाला है वो Modi के नाम पे वोट करता है, तो फाइनली वो आना फिर वही है कि किशनगंज वाला लोकसभा छोड़ करके सारी लोकसभा की सीटें ये लोग जीत जाएंगे।
हम्म। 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 हाँ, फिर वही थर्टी नाइन है।
और नीतीश कुमार को लगेगा कि चलो चार के बजाय अगर अलायंस में दस बारह सीटें भी मिली तो हमारे दस बारह तो सांसद हैं, तो ये विन विन सिचुएशन वाली बात है दोनों के तरफ से।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि BJP ऑलरेडी अभी पच्चीस से अट्ठाईस तीस के आसपास खड़ी है, कोई बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। ऐसे आप सत्रह पे वापस लड़ोगे, ऐसे आपके बीस या इक्कीस सांसद हो सकते हैं, तो कुल मिला के आपका लॉस अभी भी नहीं है।
जी।
नहीं, बड़ा बड़ा फर्क है अभिषेक जी। मेरा, मेरे नजरिए से देखिए, आप बिहार के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, मैं दिल्ली के पर्सपेक्टिव से देख रहा हूँ।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल।
पच्चीस, पच्चीस से पच्चीस सीटों में और थर्टी नाइन सीटों में चौदह सीटों का फर्क है, बहुत बड़ा फर्क है।
जी जी, बहुत बड़ा फ़र्क।
और कई स्टेट हैं ऐसे जिसमें चौदह लोकसभा सीटें हैं भी नहीं।
हाँ बात सही है ये।
छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ है, पंजाब है, जहां बारह तेरह दस ग्यारह सीटें हैं, तो एक स्टेट का डिफरेंस हो जाता है। तो मुझे लगता है कि मैं तो इस बात मान रहा हूं कि अगर वास्तव में बैक चैनल कहीं से बात चल रही है और अगर केंद्रीय नेतृत्व को यह लग रहा है कि नीतीश आ सकते हैं हमारे साथ, तो मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि नीतीश, मतलब मुझे कोई दिक्कत नजर नहीं आ रही कि वो नीतीश को अपनी तरफ क्यों ना मिला लें। और दूसरे सबसे मेन चीज कि अगले एक साल के लिए बिहार में सत्ता BJP के पास में आ जा रही है, उससे भी बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं, उससे भी फर्क पड़ जाता है।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
उस और एक तरह एक तरीके से लालू लालू फैमिली जो पिछले दो एक डेढ़ साल में जितने जब से भी अलायंस हुआ है उभरी है, उसके पास रिसोर्सेज आए हैं। मेरा तो मानना है कि अगर नीतीश के साथ तेजस्वी डिप्टी सीएम नहीं होते तो इनके पिताजी का ऑपरेशन नहीं होता सिंगापुर में, जिसमें कई करोड़ रुपए खर्च हुए हैं।
मैं मैं वही कह रहा हूँ ना कि वो, वो सारी बातें हैं क्योंकि ED की नजर है, हर चीज की नजर है।
हाँ।
और इसमें एक चीज लेकिन पेंच फंसता हुआ लग रहा है, narendra modi जी दर्शाने से चूकते नहीं है और बिहार को कई बार मैसेज दिया है, जिस प्रकार से चिराग पासवान के साथ उन्होंने अपने फोटोज को ट्वीट किया है कि वो उनको अपने पुत्र के समान मानते हैं। नीतीश कुमार और चिराग पासवान के बीच का डिस्टेंस कैसे कम करेंगे स्वयं, ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा देखना अगर ऐसा होता है।
वो कर देंगे कम, वो कह देंगे कि अरे भाई तुम्हें दिक्कत क्या है, तुम्हें छह सीटें दी हैं, छह सीटों पे जेडीयू तुम्हारे सामने है ही नहीं, जीतो मजे से, क्यों परेशान हो। विधानसभा का विधानसभा में देखेंगे, विधानसभा में आपको देंगे सीटें। देखना आप, अगर जो चीजें अभी मैं देख रहा हूं जिस नजरिए से, तो मुझे लग रहा है कि ये लोकसभा चुनाव तक होते होते कुछ चीजें बनेंगी। और देखिए इसमें सबसे बड़ा बदलाव क्या होगा, इसमें सबसे बड़ा बदलाव ये होगा कि इंडी अलायंस में डेंट लगेगी। जिस बंदे ने शुरुआत की इंडी अलायंस की, पटना में पहली बैठक करवाई, उसी को आपने तोड़ लिया।
वो तो खैर
शरद पवार शरद पवार अभी छह अक्टूबर को खत्म होने वाले हैं, उनकी पार्टी अजीत पवार को जाने वाली है, चुनाव आयोग का फैसला आने वाला है छह अक्टूबर को।
पता नहीं वामपंथी मीडिया क्या करेगी। जी।
तो पार्टी बची नहीं, ममता, इंडिया अलायंस ही खत्म हो जाएगा, केवल ये यूपीए बन जाएगा। ममता बनर्जी एग्जिट करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, क्योंकि कांग्रेस अधीर रंजन चौधरी मान नहीं रहे, कांग्रेस कह रहे हैं हम तो चुनाव लड़ेंगे वहां पे। तो इस इसमें सबसे बड़ा जो गेम होगा वो यही होगा कि इंडिया अलायंस की जो पहली पायदान है उसी को ही नीचे से खिसका लेंगे मोदी जी।
लौट के बुद्धू घर को आए, पुनः मुझको भौरा।
हाँ मतलब हाँ मतलब आप देखिए कड़ियों को अगर जोड़ते चलें तो इस तरीके से हम इस निष्कर्ष पर भी पहुंच सकते हैं, क्योंकि विधानसभा चुनाव में फर्क है, विधानसभा चुनाव अभी लेट होने हैं।
बिल्कुल, पुनः मुझको हाँ
अगर वहां पर उड़ीसा जैसी या आंध्र प्रदेश जैसी स्थिति हो कि बिहार में लोकसभा और विधानसभा दोनों एक साथ होंगे, तब तो ये बहुत मुश्किल नजर आता है।
ठीक बात। अच्छा, इसमें नवीन बाबू का जी का भी स्टेटमेंट गजब का है कि दस में से आठ मार्क्स दिए पीएम को।
किस बारे में?
अभी नवीन बाबूजी से एक मीडिया में क्वेश्चन पूछा गया मीडिया के द्वारा कि आप narendra modi को और मनमोहन सिंह को कैसे देखते हैं प्रधानमंत्री के तौर पे, तो उन्होंने कहा मैं मनमोहन जी के बारे में नहीं बोलूंगा, लेकिन मैं Modi जी को दस में से आठ पॉइंट देता हूं।
हम्म, सही बात।
सो ये भी एक बड़ा आ,
यार चलते चलते एक छोटा सा मुद्दा, क्योंकि हम भी यूट्यूबर हैं भाई, मनीष कश्यप ने हिम्मत बहुत की, खूब गालियां दी लालू को तेईस सितंबर को पेशी पे जब आया, सुना है कि चार पुलिस वाले सस्पेंड कर दिए उसमें।
हाँ, चार पुलिस वाले सस्पेंड कर दिए। अभिव्यक्ति की आजादी तो है बिहार में, इतनी तो देखने देखने को मिलता है, मतलब अतीक अहमद दे सकता है लेकिन मनीष कश्यप नहीं दे सकता। तो देख के अच्छा लगा कि बिहार में अभिव्यक्ति की आजादी भी है।
नहीं, उसका तो वीडियो वीडियो बना लिया किसी ने, वीडियो भी चला है उसका, मैंने देखा।
नहीं नहीं, वीडियो तो खूब चला है, वीडियो तो खूब चला है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं मनीष कश्यप को मानना तो पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
इस परिस्थिति में भी उस आदमी के अंदर लेश मात्र का भय नहीं है। और पता है राजद ने एक क्या किया है, बिहार को एक नेता दिया है और वो भी युवा नेता दिया है।
हम्म।
मेरा यह मानना है कि केस में चाहे एनएसए आप लगा लीजिए, दम नहीं है, टिकेगा नहीं, और सजा ऐसी होनी नहीं है कि वो उसको आप चुनाव लड़ने से।
तो अब तो जमानत होने का समय, अब तो जमानत का समय आ गया, एनएसए वाला पीरियड तो खत्म होने वाला होगा, छह महीने ही तो होता है एनएसए में।
हाँ, तो अब जो है मैं वही कह रहा हूं कि अब उसके बाद जो है ना, जब समय आएगा तब कोई रोक नहीं पाएगा। और मुझे लगता है कि भविष्य में बिहार को एक बड़ा नेता राजद ने स्वयं दे दिया।
चलिए, मनीष कश्यप को तो लपकने के लिए लोग तैयार बैठे होंगे, इंतजार कर रहे होंगे बाहर आए और लपक लें या नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
चलिए अभिषेक जी, बढ़िया चर्चा हुई। और क्या ये उम्मीद करें कि अगली बिहार पे जो चर्चा होगी उस तक ये डेवलपमेंट जो आज डिस्कस किया हमने NDA में वापसी का नीतीश बाबू की, उसमें कुछ तरक्की अभी होती हुई नजर आ रही है, लगा रहा है आपको कि it will take time?
जी। मुझे तो लगता है कि मैं जिस उद्देश्य को लेकर के कल नालंदा निकल जाऊंगा, जा रहा हूं, वहां मुझे कुछ खोजबीन करनी है इस गट, जो ये पूरा रूमर उड़ रहा है कि आरसीपी सिंह वाला जो चैनल और ये सारी चीजें, उसका मुझे उत्तर वहां पे मिल जाएगा। और उसके बाद अगली बार जब आएंगे तो कुछ धमाकेदार ही news लेके आएंगे सर।
चलिए देखते हैं, इंतजार करते हैं, देखते हैं क्या होता है। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।